असलाम अलेकूम असलाम अलेकूम दोट्टो तो कैसे हैं आप सब लोग हमा कुमित करते जा प्रद्धी करें शाला और आप लोग की दुआउं से हम लिए अच्छी अलम्दुल्ला तो फ्रेंड्स आज जा रही है आलिया घूमने जा रही है वो आलिया को भी नहीं पता और मॉम्मा को भी नहीं पता तो चलिये चल दे हमारे साथ चलिये निकल गए है हम लोग और अभी जा रहे हैं यह देखिए आलिया को नावी इदर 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 तो चलिए मिलते हैं थोड़ी देर से आप लोगों को तो ही गाइस अभी हम लोग एंट्री करें हैं यहाँ बेंडर कुला कॉम्प्लेक्स यह सब जो बिल्डिंग है उती है ना ओफिसेज के यहाँ पर जो है यह लेफ्ट हैंड साइट पर देखिए अभी हम लोग जा रहे हैं जो यह लेफ्ट हैंड साइट पर जो गली गई है यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि जो यहाँ पर जो है देखिए यहाँ पर हम लोग रुख गए हैं अब यहाँ से टरनली तो चलिए देखिए आगे मैं आप लोगों को भी दिखाती हूँ यह जो है धिरुबाई हमबानी का इंटरनेशनल स्कूल का गेट है यह बहुत बड़ा स्कूल है फ्रेंड्स काफी खुबसूरत लग रहा था यह देखिए में गेट जो है इसका तो आगे यहां से हम लोग ज देखा जाये तो यहां पर इसब फिर बैंक ओफ इंडिया बैंक ओड़ोद्र यह दिखिए जीओ वर्ल सेंटर है यहां पर फिर जीओ वर्ल कंपनी करके भी था एक टावर ता आगे आपको मैं दिखाऊंगी दिखिए जीओ वर्ल कन्वेंट करके था कुछ सौरी मैं इनरब बैंक, फ्रेंड्स बैंक ओफ बड़ोद्रा, HDFC बैंक, बहुत सारे बैंक के ओफिसे थे यहां पर जो बाहर लिखा हुआ था जिसे मैं पढ़के आप लोगों को बता रहे हूं यह भी देखिए एक चीज़ है यह है कुछ ली एन, सौरी पढ़ने ही पाई में बराबर अच्छे से, सो आगे निकल गए हम लोग, एक्चली हम लोग जा रहेते हैं सिटी पार्क, बट मेरे हजबन ने का चलिए मैं आपको अंदर दिखाता हूँ, यह देखिए कैनरा बैंक की में आफिस है, यह कैनरा बै हैं वहाँ से, क्योंकि सीटी पार्क जो था वो बन था, यह है वरली सीलिंग, काफी दुनला दिख रहा है, क्योंकि बादल फॉक जैसा लग रहा था, वहाँ पे दुनला दुनला दिख रहने तक ही लिया, चलिए अभी हम लोग आगे हैं, यह बैंड रहा, बैंस्टन के प करेंगे, आलिया को हम लोग दिखाने जा रहे थे, और बता रहे भी थे, यह देखिए, मैंने रस्ते का भी शोट के लिए, मुझे जो टावर बत अच्छे लग रहे थे, कई की लाइटिंग अच्छी लगी, तो ही गाइस, पहुँच गए हैं, हम लोग, मैं भी इस वक है, मैं बस ठीक, उसके सामने खड़ी हूँ, यह रहा, यह है वो, बंगला शारुकान का जो लाइटिंग, लाइटिंग आप लोगों को दिखाई दे रही है, यही है वो, सो फ्रेंड्स काफी अच्छा लग रहा था, देखके, कितने फ्रेंड फॉलिंगी, यहाँ पर जो आलिया नारास थी, वो कह रही थी, मुझे गाडन चलना है, तो मैंने कहा चल यह एक फोटू ले लेते हैं, कि दूर जब आएं हैं तो फिर, तो ले लिए हमने फोटू यह देखिए, और फ्रेंड काफी भीड था यहाँ पर, जो है इतना रश है ना फ्रेंड, आप लोग भी देख सकते, यह देखिए, सामने रोट पर देखिए, सारी पॉब्लिक, और अभी वहाँ से हम लोग आगे निकल गए, यह रहा है, अब हम लोग आगे हैं, कुछ खाने क हिसाब से अलबैक करके था, यह रेस्टोरेंट, वहाँ पर आगे थे हम लोग, बट वहाँ पर मैंने जादो कुछ शूट नहीं किया, क्योंकि अलावड नहीं कर रहे थे, थोड़ा बहुत मैंने शूट कर लिया, उसके बाद मैंने शूट नहीं किया है, तो हे गाइस, टो कैसा लगा हमारा वीडियो, आप लोग को, एकचिलू मैं फ्रैंड्स का जो व्लॉग है हमने बना लिए और आप होदे हमारे फोलो करना हमारे चैनल को सब्स्राइक करते हैं, आप अपमारे चैनल को सब्सक्राइब करना हाँ, यह तो एक अप लोग को पसंदनेया है, अ मैं, ही थे, ही थे, लुका लिए लगार है। लेकिन जब हम लोग वहां पहुचे तो सिर्टी पार बंद हो गया था है न मुम्मा वाच में अंकल बोले बंद हो गया है अब नई मतलब चाथ चलता है यहाँ अचले में वह कह रहे थे कि डेढ़ साल हो गया है वहने ना हाफ यूर हो गया है क्योंकि लोगडाउन जब लग अवकिन वहां लेगे हम घाए तो फिर मिरे अवजबन हम लोग को बैन इस टेंड की तरफ ले गए ना ही ज़िए पर बहुत मस्ती करें फिर बर्गर क्या खाये बर्गर क्या बर्गर क्या था आई बर्गर बहुत मज़ा आया और लासा हमा ठोटल में गयते हैं वही वही ब और उसके बाद गर आ गए फिर खापी के हम लोग सो गए इतना थक गए तो कैसा लगा आप लोगों को हमारा आज का वीडियो हाँ वो तो शेल करें ना हमने चोपाटी का भी वीडियो तो गाइस फिल क्या है दीजिए हम लोगों को इजाज़त हां मेलोगा है नहीं नहीं तो बोलो अगली वीडियो के लिए सब की जरूरत होगी आपको मुझे थोड़ी सी सपोर्ट की जरूरत होगी तब तक के लिए अगना खाया रतना बाई बाई दोस्तों